तो स्वागत है आप सभी का Gyapan Academy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। आज के इस वीडियो में हम लोग 12th class के उर्दू का चैप्टर नंबर 8 जिसका नाम है Promise, Promise नाम के चैप्टर का टोटल Solution करने वाले हैं। यानी कि इस चैप्टर के सारे ऑब्जेक्टिव और सारे Subjective question का आंसर आज के इस वीडियो में मैं आप लोग को कंप्लीट कराने वाली हूँ। याद रखिएगा, Promise नाम के इस चैप्टर के जो राइटर है मुसन्निफ वो है जिलानी बानो। Promise नाम का जो चैप्टर है ये एक अफसाना है। तो चलिए सबसे पहले स्टार्ट हो रहा है आप लोगों का objective question, उसके बाद से हम लोग Subjective question करेंगे। ठीक है, लिखा हुआ है यहाँ पर मारूजी सवालात मा जवाबात, यानी कि objective question है, उसके साथ साथ आंसर भी बताया जाएगा। देखिए सबसे पहला सवाल आपके स्क्रीन के ऊपर आ चुका है। सवाल है कि जिलानी बानो की पैदाइश कब हुई? ऑप्शन ए में है 14 जुलाई 1934, बी में है 14 जुलाई 1935, सी में है 14 जुलाई 1936 और डी में है 14 जुलाई 1937। इसमें अलिफ बे जिम करके दिया है, आप लोग ए बी सी डी करके समझे। तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, 14 जुलाई 1936 ईस्वी को जिलानी बानो की पैदाइश हुई थी। चलिए second question on the screen है। दूसरा सवाल आपके स्क्रीन के ऊपर कि जिलानी बानो की पैदाइश कहाँ हुई। अब बताना है कि कहाँ हुई थी। मैं आप लोग को पढ़ाई थी तो बताई थी कि जिलानी बानो की पैदाइश हुई है बदायूं में। याद रखिएगा, ये बहुत बार क्वेश्चन पूछा गया है। जिलानी बानो की पैदाइश भले कब हुई ये भूल जाइएगा, 14 जुलाई 1936 को हुई थी ये भले भूल जाइएगा, लेकिन बदायूं याद रखिएगा क्योंकि ज़्यादातर यही क्वेश्चन पूछा जाता है कि जिलानी बानो की पैदाइश कहाँ हुई। ऑप्शन में दिया रहेगा बदायूं, आप लोग को बदायूं टिक करना है। चलिए आगे बढ़ते हैं। तीसरा क्वेश्चन, तीसरा क्वेश्चन है कि जिलानी बानो की एक अफसाने का नाम बताइए। जिलानी बानो का लिखा हुआ एक कहानी का नाम बताना है और ऑप्शन में दिया है Promise, इसको टिक कर देंगे आप लोग धीरे से, कोई दिक्कत नहीं है। Promise जिलानी बानो का ही ना लिखा हुआ है। अब देखिए 4 नंबर क्वेश्चन है कि अफसाना Promise का मरकजी किरदार कौन है। अफसाना जो Promise है इस कहानी का मेन कैरेक्टर आप लोगों को बताना है। तो इस कहानी का जो मेन कैरेक्टर है जिस पर कहानी लिखी गई है वो है अम्मो। तो option number D is the right answer. 5 number question देखिए, Promise अफसाने के दो किरदारों के नाम बताइए। Promise नाम का जो ये कहानी है, ये जो अफसाना है, इसके दो कैरेक्टर का नाम बताना है। ऑप्शन ए में है ख्वाजा बी हमीद, बी में है बाप दादा, सी में है दोस्त पड़ोसी और डी में है मेहमान और मेज़बान। आप लोग चैप्टर पढ़े हैं और पूरा कहानी मैं आप लोग को बताई हूँ और आप लोग को पता होगा कि Promise नाम के इस अफसाने में, इस कहानी में जो दो कैरेक्टर है वो है ख्वाजा बी और हमीद। और भी ढेर सारे कैरेक्टर है, लेकिन यहाँ पर ऑप्शन ए में दो कैरेक्टर का नाम दिया गया है, तो option number A is the right answer. चलिए चैप्टर पढ़े हैं तो सारे क्वेश्चन का आंसर आप लोग खुद से बता पाएंगे। ठीक है, तो ज़रूरी है कि आप लोग सबसे पहले चैप्टर पढ़ लिया करें, उसके बाद से ऑब्जेक्टिव Subjective करेंगे तो चीज़ें माइंड में फिट होती चली जाएंगी। 6 नंबर क्वेश्चन देखिए, कैंसर का मर्ज किसके सारे बदन में फैल गया था? तो वो थी अम्मो। अम्मो के शरीर में पूरे कैंसर का जो बीमारी था वो फैल गया था। आगे बढ़ते हैं, ख्वाजा भी, ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत बार पूछा गया है। कैंसर का मर्ज किसके सारे बदन में फैल गया था? तो अम्मो। ख्वाजा भी कौन थी? ये भी बहुत बार क्वेश्चन पूछा गया है। ख्वाजा भी जो थी ना वो एक खादमा थी।
आठ नंबर क्वेश्चन है कि ग्रैंड मॉम ने अपने चारों बेटों के साथ ज़िंदगी एंजॉय करने का Promise क्यों नहीं किया? यह बात किसने कही? ये बात किसने कही थी कि ग्रैंड मॉम ने अपने चारों बेटों के साथ ज़िंदगी एंजॉय करने का Promise क्यों नहीं किया? तो ये बोला गया था बे, बेबी के द्वारा। Option number B is the right answer. आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन कि अम्मो ने अपने बेटों से क्या Promise किया था? तो जनाजे को कांधे देने के लिए उनके बेटे ने Promise किया था। तो option number A is the right answer. ये तो आप लोग जानते ही हैं, एकदम हलवा क्वेश्चन है। दस नंबर क्वेश्चन कि अम्मो यासीन शरीफ पढ़िए, अल्लाह को याद कीजिए, यह बात किसने कही? तो ये इनकी बड़ी बहू ने कही थी। ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा इसका सही जवाब। Next question on the screen है, अम्मो दुखी क्यों थी? तो अम्मो इसलिए दुखी थी क्योंकि अम्मो जो है ना अपने बेटे को जाते हुए देख लिया था। जब अम्मो की मौत नहीं हुई और उनके चार तीनों बेटे जो आए थे वो ख्वाजा भी को कुछ पैसे देकर और बोल दिए कि तुम अम्मो का ख्याल रखना और इनकी तबीयत हमें बताते रहना, हम लोग फिर वापस जा रहे हैं। तो ये शायद बात सुन ली और जाते हुए देख ली, तो इसीलिए अम्मो दुखी थी और इनफैक्ट वहाँ पर अम्मो का इंतकाल भी हो जाता है। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व कि जिलानी बानो की शादी कब हुई? तो उनकी शादी हुई थी उन्नीस सौ उनसठ ईस्वी। Option number C is the right answer. Jilani Bano के दो अफसानवी मजमुआ का नाम बताना है। तो दो अफसानी मजमुआ यानी कि दो कहानी का किताब का नाम है रात के मुसाफिर और रोज़ का किस्सा। ये option number A is the right answer. Question number fourteen, Jilani Bano के वालिद का नाम क्या था? पिताजी का नाम था अल्लामा हैरत बदायूनी। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये भी बहुत बार पूछा गया है। क्वेश्चन नंबर पंद्रह है कि कुल हिंदी कौमी हाली अवार्ड से किसे नवाजा गया? तो वो जिलानी बानो को नवाजा गया था ना। ऑप्शन नंबर ए हो गया बिल्कुल सही जवाब। अब यहाँ पर आप लोगों का Objective question जो है ना कंप्लीट हो जाता है, यहाँ से स्टार्ट होगा अब Subjective question. और Subjective question में वेरी शॉर्ट टाइप क्वेश्चन यानी कि मुख्तसर तरीन सवालात। सबसे पहला सवाल है कि जिलानी बानो की पैदाइश कब और कहाँ हुई? जवाब में है जिलानी बानो की पैदाइश चौदह जुलाई उन्नीस सौ छत्तीस ईस्वी को बदायूं में हुई थी। जिलानी बानो के एक अफसाने का नाम लिखिए, तो रात का मुसाफिर आंसर में लिखा गया है। जिलानी बानो के दो नाविलों का नाम बताइए, तो याद रखिएगा ईवान गज़ल और बारिश संग बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। जिलानी बानो के दो नाविल का नाम ईवान गज़ल और बारिश संग याद रखना है। चलिए आगे बढ़ते हैं। चार नंबर क्वेश्चन कि अफसाना Promise का मरकज़ी किरदार कौन है? तो वो है अम्मो। Promise अफसाने के दो किरदार का नाम बताइए, हमीद, जमशेद, ये है, अम्मो भी है, खुर्शीद भी है। तो आप अपने हिसाब से अगर चैप्टर पढ़े हैं, पूरी कहानी पढ़े तो खुद से कोई भी दो कैरेक्टर का नाम बता सकते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स की कैंसर का मर्ज किसके सारे बदन में फैल गया था? तो अम्मो के सारे बदन में फैल गया था। ख्वाजा भी कौन थी? तो अम्मो की खादमा थी, ठीक है, नौकरानी थी। ग्रैंड मॉम ने अपने चारों बेटों के साथ ज़िंदगी इंजॉय करने का Promise क्यों नहीं लिया? यह बात बेबी ने कही थी।
अम्मो ने अपने बेटे से क्या Promise लिया था? तो मौत के बाद कंधा देने का। अम्मो यासीन शरीफ पढ़िए, यह बात किसने कही? तो बड़ी बहू ने कही थी। याद रखिएगा ये सारा का सारा क्वेश्चन इंपॉर्टेंट में बहुत बार रिपीट होकर आप लोग के एग्जाम में पूछा गया है। अब यहाँ से स्टार्ट हो रहा है शॉर्ट टाइप क्वेश्चन, यानी कि मुख्तसर सवालात। सबसे पहला सवाल है कि अम्मो के एक बेटे हमीद के बारे में बताइए। अब अम्मो का जो सबसे छोटा बेटा रहता है हमीद, उसके बारे में आप लोगों को लिखना है, बताना है। तो जवाब में लिखा हुआ है कि हमीद अम्मो का सबसे छोटा बेटा था। अम्मो के बाकी तीनों बड़े बेटे तो डॉक्टर इंजीनियर बनकर अमेरिका चले गए थे, लेकिन हमीद की तबीयत पढ़ाई में नहीं लगती थी। सारा दिन निकम्मे दोस्तों के साथ घूमता रहता, कभी तलबा यूनियन का झुंड उठा उठाए हुए सड़कों पर घूम रहा है तो कभी किसी सियासी पार्टी के साथ नारे लगा रहा है। फिर एक दिन मालूम हुआ कि वह किसी सियासी पार्टी में शामिल हो गया। इम्तहान करीब आने पर स्टडी के लिए अब्बा जब उसको ताकीद करते तो कहता था, मुझे इस साल इम्तहान नहीं देना है बल्कि इलेक्शन के लिए काम करना है। इस तरह वह तालीम से बिल्कुल महरूम हो गया। इस तरह जो है ना, सबसे छोटा बेटा था, लाड प्यार से बहुत बिगड़ा हुआ हो गया था और निकम्मे दोस्तों के साथ हमेशा घूमता रहता था। पढ़ाई लिखाई में इसको मन नहीं लगता था और पढ़ने लिखने के बजाय ये सियासी पार्टी में जाकर नारे तकरीर वगैरह देता था, भाषण वगैरह देता था। और जब इसका इम्तहान नज़दीक आया तो अपने पिताजी से क्या बोला कि मैं इस साल इम्तहान नहीं दूंगा, मुझे इलेक्शन का काम करना है। लंबा चौड़ा आप लोग को आंसर लिख देना है। देखिए दूसरा क्वेश्चन कि अम्मो के चारों बेटों के नाम और उनके काम बताइए। तो अम्मो के चारों बेटों के नाम खुर्शीद, रशीद, जमशीद और हमीद हैं। उनमें इन सभी में खुर्शीद शिकागो में डॉक्टर थे, रशीद भी अमेरिका में इंजीनियर थे और जमशेद भी न्यूयॉर्क में इंजीनियर थे। सबसे छोटा बेटा जो है ना वो घर ही पर रहता था, वो अपने माँ बाप के साथ रहता था, पढ़ाई में उसका दिल नहीं लगता था, इसलिए सियासत का रुख किया और कुछ दिनों के लिए मरकज़ी हुकूमत में वज़ीर बन गया। तो यही बात है, चारों बेटे के बारे में आप लोग को बताई थी, पूरा कहानी बताई थी, तो लंबा चौड़ा आप लोगों को आंसर लिख देना है। आगे बढ़ते हैं तीसरा क्वेश्चन कि अम्मो दुखी क्यों थी। ये ऑब्जेक्टिव में पूछा था ना, तो वो ऑब्जेक्टिव में था। अब यहाँ पर सब्जेक्टिव में आंसर आप लोगों को बताना है कि अम्मो दुखी क्यों थी, रिटर्न लिख कर। तो देखिए जवाब में लिखा है कि उलझी सांसों के दर्द को थामे अम्मो दिल ही दिल में सोच रही थी। सुनसान घर, खाली कमरे, सूना आंगन, अंधेरे कमरे में अकेली लेटी वह दर्द से तड़प रही थी। किसी दवा का कोई असर नहीं होता, बदन का कोई हिस्सा काबू में न था। कांपते हाथों से पानी की बोतल उठाने की कोशिश करती तो सारा बिस्तर भींग जाता। अम्मो ने जायदाद बेचकर चारों बेटे को डॉक्टर इंजीनियर बनाया। अच्छी डिग्रियां मिलते ही उन सब के पंख निकल आए और उन्होंने अमेरिका की तरफ परवाज़ की ठानी। अम्मो दरअसल इन्हीं बातों से दुखी थी। यही बात सोचकर कि अपने बेटे को ये सारा मतलब बचपन से ही पाल पोस कर बड़ा की, सारा जायदाद बेच दी, पैसे लगाकर अपने चारों बेटे को पढ़ाया लिखाया और इनके बेटे जब बड़े हुए, काबिल हो गए तो उस जगह को छोड़कर, उस देश को छोड़कर दूसरे देश अमेरिका चले गए चले गए, कोई शिकागो चला गया, दूसरी जगह पर जाकर काम करने लगे, नौकरियां करने लगे, अपने बीवी बच्चों को भी लेकर चले गए और अम्मो को अपने घर में अकेला छोड़ दिया। तो इसीलिए अम्मो जो है ना उदास थी, उसका घर सुनसान दिख रहा था, कोई उससे बात करने वाला नहीं, बेटे छोड़ छाड़ कर चले गए थे अपनी माँ को, इसी वजह से ये दुखी थी और पूरे इसके शरीर में कैंसर का जो मर्ज़ है ना वो फैल गया था। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन की अम्मो के बेटों ने उनकी मौत के वक्त साथ क्यों नहीं दिया, ये आप लोगों को बताना है। जवाब में लिखा है कि अम्मो बिस्तर अलालत पर पड़ी हुई थी, कैंसर उनके सारे जिस्म में फैल गया था, गोया के अम्मो मौत के आगोश में है। हिंदुस्तान में मुक हिंदुस्तान में मुकीम एक बेटे को छोड़कर अमेरिका में बसे उसके बकिया तीनों बेटे अपने अहल वयाल के साथ अम्मो की इस ख्वाहिश को पूरी करने के लिए आए थे कि माँ के जनाजे को कांधा देंगे। एक हिंदुस्तान में बेटा था, सबसे छोटा बेटा हमीद, बाकी जी तीन बेटे जो थे ना वो दूसरे देश में थे और वो अपने घर को छोड़कर आए थे अहल वयाल के साथ कि अम्मी अम्मू का ख्वाहिश पूरा करना है, अम्मू का जो Promise है वो पूरा करना है कांधा देने का। मगर माँ की यह ख्वाहिश पूरी नहीं हुई। कांधा देने वाला उसका आखिरी बेटा हिंदुस्तान में रहते हुए भी सियासी मसरूफियत यानी कि पॉलिटिक्स में बिज़ी रहने की वजह से नहीं आ सका और महदूद वक्त लिए थे। बाकी तीन बेटे जो आए थे दूसरे देश से, विदेश से जब आए थे तो बहुत लिमिटेड ये वक्त लेकर आए थे और जब समय पर अम्मी यानी कि अपने माँ का इंतकाल नहीं हो पाया ना तो फिर ये वापस लौट गए और इसी वजह से जो है ना आप बोल सकते हैं इस तरह माँ की मौत में किसी बेटे ने साथ नहीं दिया। इसके चार बेटे थे लेकिन चारों बेटों में से कोई भी अम्मू का साथ नहीं दिया। मौत के मुंह में अपने माँ को छोड़कर इन चारों बेटे जो है ना चले गए। ये पूरा कहानी आप लोग जानते भी होंगे, एकदम स्टार्टिंग से बहुत ज़बरदस्त तरीके से मैं आप लोग को बताई भी हूँ पूरा कहानी। अब इस यहाँ से स्टार्ट होता है तवील सवालात यानी कि लॉन्ग टाइप क्वेश्चन जो कि पाँच नंबर का होता है और लंबा चौड़ा आप लोग को आंसर लिखना होता है। सवाल नंबर एक है कि अफसाना Promise की रोशनी में आज के अहद के इंसानी रिश्तों पर इजहार ख्याल कीजिए। अफसाना Promise की रोशनी में आप लोगों को अभी के जनरेशन के, अभी के ज़माने के इंसानी रिश्तों पर आप लोगों को इजहार ख्याल पेश करना है। चलिए जवाब देख लेते हैं। जिलानी बानो के ज़ेर निसाब अफसाना Promise में आज के तेज़ रफ्तार मादी ज़िंदगी में इंसानी रिश्तों के खोखलेपन पर ज़रबकारी लगाई गई है। अफसाना Promise के ज़रिए यही बताने की कोशिश की गई है कि ये जो आजकल जो तेज़ रफ्तार की ज़िंदगी हो गई ना, लोग पैसा कमाने के पीछे दौड़ रहे हैं, इसमें इंसानी रिश्तों की कोई कदर ही नहीं है, इंसानी रिश्तों में खोखलापन आ गया है। अब वो रिश्तों की कदर करने के बजाय पैसों की कदर कर रहे हैं, पैसा कमाने के लिए, इज़्ज़त कमाने के लिए पैसों के पीछे दौड़ पड़े हैं। चुनांचे इस कहानी में एक ज़ईफ़ माँ के बेबसी का इल्मिया है। कहानी में एक ज़ईफ़ माँ को जिसका नाम रहता है अम्मो। अम्मो की किरदार की शक्ल में पेश किया गया है। अम्मो दो सालों से बिस्तर मर्ज़ पर बे यार, एक मिनट, बेयार लिख दिया गया है, बेकार व मददगार पड़ी हुई थी। ठीक है, उनको कैंसर जैसे मौजी मर्ज़ का आर्जा हो गया है। किसी वक्त भी उनकी मौत वाक़ हो सकती है। अम्मो के चार बेटे हैं, जिनमें तीन बड़े डॉक्टर इंजीनियर बनकर अमेरिका में खुशहाल ज़िंदगी गुजार रहे हैं। छोटा बेटा हिंदुस्तान में मुकीम है, लेकिन सियासी मसरूफियत में उसको माँ को देखने की फुर्सत नहीं है। तीनों बेटों ने माँ के जनाजा को कंधा देने का वादा कर रखा था। जब अलालत की संगीनी खबर मालूम हुई तो तीनों बेटे अपने वादे के तकमील के लिए हिंदुस्तान आए। हिंदुस्तान आए भी, लेकिन महदूद फुर्सत की वजह से मौत से क़ब्ल ही चले गए। यहाँ तक कि एक एक दो रोज़ में ही अम्मो की मौत वाक़ई हो गई तो छोटा बेटा भी हिंदुस्तान में रहने के बावजूद जनाजा में नहीं आया। अम्मो के अपनों को सिर्फ अपनी पड़ी थी, दिल से नहीं चाहने के बावजूद महज दबाव और माँ से दिखावे की मोहब्बत निभाने के लिए अपनी अपनी कोशिश में यके बाद देगर तमाम भाई बेनकाब हो गए। यहाँ पर वही बोला जा रहा है कि दिल से नहीं चाहने के बावजूद भी महज दबाव की वजह से और माँ से दिखावे की मोहब्बत निभाने के लिए उनके जो तीनों बेटे हैं ना वो आए थे, सिर्फ और सिर्फ दिखावे की मोहब्बत करने के लिए। वैसे रियल में ऐसे कुछ बात था नहीं, वो सिर्फ इसीलिए आए थे कि माँ के Promise को हम लोग पूरा कर दे, जो जनाजा देने की बात हुई थी, Promise हुई थी, वो हम लोग निभा लें। बाकी ये दिल से मुलाकात करने के लिए नहीं आए थे अपनी माँ को। ऐसे होता ना कि चलो माँ को दिलासा देते हैं, उनको किसी तरह अच्छे डॉक्टर से बात करके दिखा कर अम्मो को किसी भी हाल में हम लोग बचा लेते हैं, लेकिन ऐसी कोई बात नहीं थी। वो सिर्फ आए थे अपनी माँ को जनाजा देने के लिए, दिखावे की मोहब्बत करने के लिए। और जब माँ को मतलब अपने बेटे को देखकर बहुत ज़्यादा खुशी हुई और शायद यही खुशी थी कि माँ धीरे धीरे ठीक होने लगी और उसको माँ की मौत समय पर नहीं हुई तो उनके बेटे देखे कि अरे माँ का तो मौत थी, मतलब इंतकाल ही नहीं हुआ, तो फिर वो छोड़कर अपनी माँ को चले जाते। और इस तरह मतलब तमाम भाई जो थे, तीनों बेटे अम्मो के तीनों भाई जो है ना बेनकाब हो गए कि सच में ये सिर्फ अपना Promise पूरा करने के लिए और दिखावे की मोहब्बत करने के लिए यहाँ पर आए थे, मतलब दिखावे की मोहब्बत निभाने के लिए आए थे। अफसाने में बयान किए गए वाक़ात और अदा किए गए मुकालमात से साफ वाज़ेह होता है कि मौत के हाथों झूल रही माँ से उसके बेटे के रिश्ते में खोखलापन, तसनी और रियाकारी बल्कि मक्कारी आ गई थी। तो यही बात लंबा चौड़ा आप लोगों को लिख देना है। चलिए आगे बढ़ते हैं। दूसरा क्वेश्चन है कि Promise अफसाने का खुलासा पेश कीजिए। बस Promise नाम का ये जो अफसाना है, किस मतलब पूरी कहानी क्या है, इसका खुलासा आप लोगों को कर देना है। जवाब में लिखा है कि पेश नज़र अफसाना Promise जिलानी बानो का एक हकीकत पसंद अफसाना है। देखिए पूरा कहानी आप लोग पढ़े ही हैं, एकदम अच्छे तरीके से मैं आप लोग को बताई भी हूँ। अपने हिसाब से अपने लफ्ज़ों में आप लिखने की कोशिश कीजिए। ज़रूरी है ज़रूरी नहीं है कि आप लोग जिस तरह ये लिखा है उसी तरह आप लोग लिखेंगे, नहीं, आप लोग पूरी कहानी जानते हैं, पूरी कहानी आप लोग पढ़े हैं, एकदम बहुत ही ज़बरदस्त तरीके से मैं आप लोगों को पूरा कहानी बताई हूँ, तो आप लोग अपने लफ्ज़ों में लिखिए, आप खुद से आंसर देने की कोशिश कीजिए, ठीक है। और अगर कुछ काछ लफ्ज़ों को, अगर आप लोगों का लफ्ज़ों पर पकड़ बन जाता है तो और बेहतर है। यहाँ पर जो मैं आंसर बता रही हूँ इसमें लफ्ज़ों को पकड़ने की कोशिश कीजिए कि किस तरह से लफ्ज़ों को सजा कर लिखा गया है। बाकी आंसर आप लोग कोशिश करें कि खुद से ही लिखें, ठीक है ना। इस अफसाने में जाह तलबी और मादा परस्ती के नतीजे में इंसानी रिश्ते को खे के खोखलेपन की अक्कासी की गई है। यहाँ पर रिश्तों के खोखलेपन को दिखाया गया है। वही लंबा चौड़ा कहानी, यहाँ पर कहानी कुछ यूँ है कि हिंदुस्तान के एक मतमूल ख़ानदान में अम्मू नाम की एक खातून थी और फिर वही कहानी फिर दोबारा बताया जाएगा। तो उससे अच्छा आप लोग अपने हिसाब से अपने लफ्ज़ों में लिख दें, और नहीं तो अगर आप इस तरह आंसर लिखना चाहते हैं तो कोई दिक्कत ही नहीं है, देख देख कर आप लोग लिख सकते हैं। और जितना लंबा लिखा है ज़रूरी नहीं कि आप लोग इतना ही लंबा लिखेंगे, इसको काट छाट कर छोटा भी आप लोग कर सकते हैं। तीसरा क्वेश्चन की Promise अफसाने की रोशनी में जिलानी बानो की किरदार निगारी को वाज़ह कीजिए। जो Promise नाम का कहानी है इसकी रोशनी में आप लोगों को बताना है कि जिलानी बानो की किरदार निगारी कैसी है, मतलब ये किरदार को किस तरह पेश करती हैं, ये हर एक चीज़ बताना है। तो जिलानी बानो के इस अफसाना Promise में किरदार निगारी ही असल बुनियाद है, यानी अफसाना निगार ने किरदारों की ज़िंदगी के तजर्बे को दिखाया है और उसके हवाले से उस दौर के मुआशरती रिश्तों की सच्चाई को ज़ाहिर किया है, ख्वाह यह सच्चाई कितनी ही कड़वी क्यों ना हो। इस अफसाने की मरकज़ी किरदार माँ है, जिसे अम्मो के नाम से पेश किया गया है। अम्मो अपने शौहर यानी कि जो वकील रहते हैं, वकील साहब की मौत के बाद किसी बेटे के पास नहीं रह पाती। उनके बेटों ने जानबूझकर अपनी मसरूफियात का बहाना कर माँ का आबाई मकान में रहने पर मजबूर कर दिया। अपने जिस्मानी तकालीफ को सहती हुई वो अपने दिली कर्ब को भी झेलती रहती हैं। कोई अम्मो की परवाह नहीं करता है, मगर बेटों के तई वो अपने फ़ितरी मोहब्बत का इजहार करती रहती हैं। यह अलग बात है कि कोई उसकी उस जज्बे की कद्र करने वाला नहीं है, मतलब कि ये अपने बेटे से इनका बहुत ज़्यादा लगाव रहता है। ये अपने बेटे को अपना मानती थी, अपने बेटे को अपना समझकर फ़ितरी मोहब्बत का इजहार करती थी। जो भी इनको परेशानी होती थी अपने बेटे को बताती, अपने बेटे को कभी नहीं छोड़ती थी, अपना मानकर अपने बेटे को हमेशा तबीयत वगैरह पूछा करती थी। लेकिन ये अलग बात है कि उनके बेटे अपनी माँ को अपना नहीं मानते थे, अपनी माँ के जज्बात की वो कदर नहीं कर पा रहे थे, उन्हें समझ में नहीं आ रहा था अपनी माँ का मोहब्बत। ये लंबा चौड़ा आप लोगों को लिख देना है और लास्ट में मैं पढ़ दे रही हूँ। बिस्तर मर्ग पर अम्मो के साथ बेटे सर झुकाए खड़े हुए हैं और अम्मो ने देख लिया कि किसी की आंख में आंसू तक भी नहीं है। अम्मो की खादमा ख्वाजा बी ने जब उनकी आंखें खुली देखी तो डर गई कि शायद उन्होंने लड़कों को जाते हुए भी देख लिया है। इस अफसाने में जिलानी बानो की किरदार निगारी का फ़न अपने उरूज पर है, मतलब इस कहानी में जो किरदार निगारी का जो कला है वो वाकई में बहुत ही अच्छे तरीके से किरदार को पेश किया गया है। इन्होंने अपने अफसाने में जिलानी बानो जो है ना अपने अफसानों में किरदारों की पेशकश में फ़नकाराना सलाहियत का इजहार किया है। माँ का किरदार का बहुत ही बखूबी तौर पर इन्होंने माँ के किरदार को पेश किया है, एक माँ के जज्बात को पेश किया गया है और किस तरह Promise लास्ट में जाकर टूट जाता है। ये वाकई में जो किरदार निगारी का तरीका है, जो चीज़ें बयान करने का कहानी, जो चीज़ें होती है ना अफसाना में, वो हर एक चीज़ जिलानी बानो के अफसाने में देखने को मिलता है। तो यहाँ पर हो जाता है फाइनली टोटल ऑब्जेक्टिव और Subjective question कंप्लीट, यानी कि इस चैप्टर का टोटल Solution हो गया। सारा ऑब्जेक्टिव और Subjective question आज की इस वीडियो में हम लोग कंप्लीट कर लिए। कोई भी कंफ्यूजन हो आप हमें कमेंट में लिखकर पूछ सकते हैं, हो सकेगा तो मैं अगले वीडियो में आप लोगों को उस कंफ्यूजन को क्लियर कर दूँ। बाकी जो कुछ भी मैं आप लोगों को समझाई समझ में आए तो वीडियो को फटाफट लाइक कर दे, अभी तक लाइक नहीं किए तो, और कमेंट में लिख कर बताएं कि हाँ चीज़ें समझ में आ गई है। और उसके साथ साथ अभी तक शेयर नहीं किए हैं तो फटाफट शेयर कर दे अपने पड़ोसी अपने दोस्तों के पास, ताकि सभी लोग इस वीडियो का लाभ उठा सकें। और अगर आप लोग चैनल पर नए आए हुए हैं तो चैनल को Subscribe ज़रूर कर लीजिएगा। उससे होगा ये कि मेरी रोज़ आने वाली ऑल वीडियो का ऑल नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचेगा। तो चलिए आज की इस वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं, फिर मिलेंगे अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।